कि हलो आज का जो मेरा सेशन है इस पेशली 25 और 26 के जो बच्चे निमसेट के लिए प्रप्रेशन कर रहे हैं उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टन चीजे हैं जो मैं आपके साथ डिस्कृस करूंगा यह दिया आप सेल्फ स्टेडी कर रहे हैं तो किन-किन बातों का मेंली ध्य पैटन की आपने देखा निमसेट ने अभी न्यू पैटन कर दिया है है न्यू पैटन का मतलबौ में पैटन अब sectional paper कर दिया और sectional paper के भी timing fix कर दिया यानि आपको math 70 minute में ही solve करना है reasoning 30 minute में ही solve करना है computer और English को 20 minute में solve करना है और three section को timing fix है अपने आप timing खतम होगा और अगला section आ जाएगा तो ऐसे में आप लोगो किन-किन छोटी-छोटी बातों का ध्यान रखना है यह मैं बताना चाहूंगा और आप लोग इस पर apply करिए क्योंकि अगर आप self study कर रहे हैं और अगर आपने इन बातों पर ध्यान नहीं दिया जो आपकी self study में कही ना कही improvement भी लाएंगे और आपको help भी करेंगे तो सबसे पहले बात करते हैं कि जो नए pattern के साब से देखें तो मैस का थोड़ा सिलो करिए पर accuracy के साथ करें जिन बच्चों ने इस बार 25 या 25 प्लस कियें वह बच्चे यह ने और जिनने 30 40 45 भी कियें पर रॉंग ज्यादा होने के वैसे उनके स्कोर्स डाउन हो गया तो आपको ध्यान रखना है तो अब आपके पास का time है total 70 मिनिट कोशन ने 50 है अगर हम पर कोशन टू मिनिट भी दें तो 35 कोशन होंगे और अगर किसी कोशन में 3-4 मिनिट लग रहे हैं तो हो सकता काम हो यानि सबसे पहले माइंड सेट यह करिए कि हमें 70 मिनिट में 50 कोशन नहीं बलकि 70 मिनिट में वो कोशन करने जो आपको बनते हैं यानि यानि सिंपल कोशन आपको पहले लेना है मीडियम लेवल का सेकंडर स्टेज में और थर्ड यह प्राक्टिस आपको रेगूलर बेसिस पे लगीगी यदि आप सोचते हैं कि मैं केवल पूरा से लिबस खतम करने और बाद में टेस्टिंग करूं तो आप यह वाली एक्यूर सब्सक्रारा रॉंग ना हो इस पर भी तैयारी करनी है क्योंकि अगर आपने इस बात पर समय रहते हो ध्यान दिया 25 वाले बच्चों के पास भी सफिशन टाइम है और 26 वालों के पास तो और ज्यादा टाइम है बट टाइम कितनी तेजी से निकलता हम देखते हमें हम सोचत का विटेश कम ज्यादा हो जाता जैसे बार बच्चों ने कैलकुलास काफी करी पर कैलकुलास के कॉश्चन काम है ऐसा हो सकता है इसलिए मैं आपको बोलूंगा इंटायर से लेबस में किसी भी टॉपिक के अब डाउन होते हैं दूसरा वैक्टर के कोश्चन थोड़े से फ कॉंप्लेक्स नंबर बाइनिमल थेरम यह सपोर्टिंग टॉपिक से करना है तो आपको नंबर वन तिंग हुई कि पहले तो मैस की अंडेस्टेंडिंग लेवल को डवलप करना है पेपर इस साल का टॉफ नहीं था बलकि सिंपल था और बेसिक लेवल का था इसका मतलब और पीछे जाना है तो अगर आपकी मैस अच्छी नहीं है तो माई पर्सनल सजेशन कि आप 9 10 की भी मैस सॉल्व करें जैसे मैं अभी अभी क्लास में उतने ही पीछे से जा रहा हूं मैंने अभी जो नया बैच स्टार्ट किया उसमें सबसे पहले चेंज कि अब और बैसिक से प कोश्चन आता है उन बच्चों के सेलेक्शन के चांसे ज्यादा है जो की अंडरस्टेंडिंग लेवल जिनका माइस का अच्छा है तो आपको इस पर वर्क करना तो सबसे पहले आप लोगों को बेस बुक पर काम करना चाहिए तो 9 10 की NCRT सॉल्व करिए 11 12 की NCRT या RD शर्म करने की जगे एक गाइट को फाइव टाइम सॉल्व करें उससे आपकी अंडरस्टेंडिंग लेवल बढ़ेगी दूसरा एक न्यू तिंक्स आपको डवलब करना है वह क्रिएशन ऑफ कोशन जो मैं अभी एक सबसे बड़ा चेंज ला रहा हूं और लाया हुआ हुआ है कि क्रिएट करना अना चाहिए कोशन अगर आप कोशन क्रिएट कर रहे हैं मतलब नए कोशन क्रिएट कर रहे हैं तो अगर एक्जाम में न्यू कोशन आएंगे तो आप उन-चेंज्शन को सॉल्ve कर पाएंगे यह भी एक बहुत बड़ा चेंज इस मैंने किया है Раз में की बुक ही खोड़ना ना पड़े आप ऐसे पड़ो कि आप खुद जन्रेट कर सको इस तरह के थौट प्रोसेस के साथ आप सोचिए तो आप इस बात का ध्यान रखिए कि आपको यह एक चीज जवू करनी चाहिए तो क्रियेट करना आना चाहिए मतला आपका लॉजिक बने अब बात आती एलार सेक्शन की एलारो कॉंट को लेकि आप लोग बहुत कंशीज होते सबसे पहले तो कॉंटिट अप्रिटिट्यूट का पोर्शन कम आता पर कॉंट मतलब मैथामेटिक्स का एक बेस पार होता है और लॉजिकल रिजिनिंग भी मैथामेटिकल कोर्शन का ही एक बेस पार होता है आपको इस बार साइमेटिस ली इसको भी प्रैक्टिस करनी है इसलिए इंपिटर्स गुरुकुल ने इमिजेटली एक्शन लेते हुए अभी से एवरी संदे मैस के साथ सथ एलार का टेस्ट भी इंक्लूट कर दिया क्योंकि अगर आपने एलार के टॉपिक्स की प्रैक्टिस करनी है अगर आप सेल्फ स्टेडी कर रहे हैं तो अभी से करिए उनकी एट लीस्ट थर्टी मिनिट से वन आर आपको एलार को देना चाहिए कंप्यूटर के लिए क्या करने वाला हूं वह भी बता रहा हूं तो यह बात ध्यान रखिए तो इमपिटस गूरू कुलने तुरण यह चीज़ एक्टिन में लेकि अभी नए बैच में इंप्लीमेंट कर दी और कंसे बिडिलिंग टेस्ट के नाम से मैंने टेस्टिंग स्टार्ट भी कर दी कंसे बिडिलिंग टेस्ट में मैए के बेसिक रीजिनिंग के कोशिण कॉष अब बात करते हैं computer in English computer में 20 question आएंगे वो भी attempt करना है computer normally ऐसा होता है क्योंकि आपका background होता आप कर लेते हैं इस बार कभी सावी बच्चों ने किया और अच्छी बात यह थे computer ने जो कोर्स में computer पढ़ाया पूरे question वही आए तो आप लोगों को बता दूँ कि अगर आप computer background के तो कोई दिक्कत नहीं पर इसके भी weekend पर at least अभी weekend पर आदा एक घंटा जहूर दे और बहुत जल्ली मैं computer की testing पार्ट को start कर दूँगा क्यों क्यों कि computer भी एक पार्ट है यानि आपको simultaneously करने अब बात आती English की पहली बात तो यह कि English का केवल 4 परसेंट है और याद रखिए कि अगर आपका English basic अच्छा या grammar अच्छा है अगर English basic अच्छा है और grammar अच्छा है तो आपको English के question अपने आप बन जाएंगे 10 में से 4-5-6 और नहीं है तो दिक्कत अच्छा दूसरा जिनकी English और grammar अच्छी होती है वो अगर बिना पढ़े देते हैं तो 5-6 बनते हैं पढ़के देते तो 2-3 क्योंकि पढ़ने से confusion create होने लगता है तो इसलिए इस बात का ध्यान रखें कि कि आपको confused नहीं होना है तो entirely अगर आप सबसे पहले देखें तो summary बताऊं तो आपको math reasoning और computer को time देना है और basic से पढ़ा ही करनी है confused नहीं होना दूसरी बात अगर आप self study कर रहा है तो my personal suggestion आप यह मत सुचे क्योंकि मैं self study point of view से session ले रहा हूँ my personal suggestion कि आप testing अपनी regular basis पे अभी करिए अभी से करिए क्योंकि मैं जब बच्चों को देखता हूँ कई सारे बच्चे बाद में impetus से जूड़ते हैं वो इतने last moment पे test series जोइन करते हैं कि उनका improvement नहीं होता और मैं तो कहता हूँ impetus गुरू कुल ने तो इतना अच्छा है कि self assessment test series रखी 25 की और उसका कोई charge भी नहीं करना भी जहूरी जो जो टॉपिक कर रहे हैं उनको testing करना जहूरी इसलिए इंपिटर्स ने प्राक्टेस टेस्ट सीरीज रेगुलर टेस्ट सीरीज लांच कि उसका परपर यह ही है और इंपिटर्स गुरू को का test series का मतलब होता है कि आप अपने आपको बिल्कुल प्रॉपर आरिंज प्रॉपर ली पढ़ाई कर सकते क्योंकि मैं हमेशा weekly प्लान बताता हूं क्या पढ़ना है अगले एक महीने में क्या पढ़ना है test paper कौन से होंगे उन test paper का live analysis होता है पूरे इंडिया में कोई paper का live analysis नहीं देता printed solution कोई भी देदेगा live analysis नहीं देता उससे आप question solving approach को develop करते हैं तो मैं आप सभी बच्चों को एक बात बोलूँगा कि अगर आप self study कर रहा है तो number one thing एक तो बहुत ही focus होके पढ़े at least three to five hour की preparation every day होना चाहिए without any failure चाहिए कुछ भी हो जाए तीन से पांच घंटे minimum पढ़ना है maximum की कोई limit नहीं वीकेंड तक कोई भी चीज recovery नहीं हो इसको cover करना है संडे को सोने से पहले अगले week का target set करना है कि मुझे next week तक क्या-क्या portion cover करना है और उस portion को cover करते हूँ और जो जो portion cover होता जाए उसमें अपने आपको test करना है और हर subject क प्रॉपर ध्यान देना है accuracy पर बहुत वर्क करना है portion creation पर काम करना है मैं sure हूँ कि अगर आप यह करेंगे तो आपको फायदा होगा मैं आप लोगों को मतली ब्लान भी दूंगा और अभी आपके लिए कुछ special sessions भी आपको regular basis पर YouTube पर मिलेंगे जो आपको self study में help करेंगे thank you and all the best